इन दिनों चाहे केंद्र सरकार हूँ या राज्य सरकार दोनों ही आदिवासियों के लिए कई प्रकार की उपलब्धिया ला रही है। वैसे तो सरकार भी जानती है कि जितने भी आदिवासी ग्रामिल होते हैं वह सभी जंगलों में ही निवास करते हैं। सरकार इनके लिए मुल्भु सुविधाएं जैसे बिजली, सडक, पानी और बच्चों की शिक्षा के लिए विध्याले जैसे कई तरह की सुविधाएं देने और वादे कर देश भर में वाहवाही लोटती हैं। और इनके हर दुख सुख में साथ रहने की बात भी कहती है। लेकिन इनी के अधिनस्त कर्मचारी आदिवासी ग्रामिल लोगों को सुविधाएं देने की बजाए इन गरीब तपके के लोगों पर अपना शिकंजा कस्ति हुए नजर आ रहे हैं। कि कोरूनाकाल के पहले हम लोग बराबर बिजली बिल जमा कर रहे थे। कोरूनाकाल के दोरान बिजली विभाग से बिल नहीं आया है, अब बिजली विभाग से 5000 रुपए तक के बिल आ रहे हैं। जिससे लोग काफी परिशान हैं वही इन दिनों जनजाती कारे और अनुसूचित जाती कल्याण विभाग की मंत्री मीना सिंग सतना जुले के चित्र कुछ दोरे पर हैं जब इस मामले में हमारे समवाद्दाता पंकच कुश्वा ने बात की तो उन्होंने कहा कि इस मामले में उन्हें कोई जानकारी ही नहीं है तो यह से लाइट काट भी गई है तो कुछ समिश्या पर ही है कौन काटने आधी लाइट? अब विखागे कहोंगे लाइट काटने वाले हमतो जाने ही सकता है लाइट नहीं होने से का दिकता रहे है पहार जंगल आए पर साब लीशी थी रखाना शारफ खाउ सापो खाउ भीचि उखाई तुम कराओना कि अमा बताओ 15 सो इस बिल बेजते हैं तो कहां से हम दाइपाओ। जब तुम्हें तिकत आई है तो तुम ना लगाँ जा अरे हाँ थोड़ी थोड़ी करके तुम्हां आहम बिल भर देखें। यहां तीन चार रोज पहले लाइट कार दी गई है और बिल आया है डेर साल बाद करोना में चलते नहीं आया था लेकिन आया है जब तीन साल बाद तो इन लोग पंद्रा पंद्रा सो का बिल बना दिये अब हम लोग लगड़ी बेंचने वाले हैं सौ सो रुपाए की क्वेन दे चार यहां लोग देखिखे़ियं आसे पहले आए तर लाइट काट किया है अधिक्त हो रहे हैं तेम दीन ओपन है थोड़ी थोड़ी करके हम ड़ी आप इस समयं अध्यले में रहते हैं आको दिक्कते क्या क्यों हो रहे हैं ज़या जंगर कर अगर कोई बात हो तो आप लिकित में दे दीजे हम जाज करा लेंगे बिजली कर दिया तो चालो भी बिजली गुल होने से लगातार परिशान हो रहे गरामीडों के चलते आज हम बात कर रहे हैं सतना जिले की जहां पर गरामीड बिजली ना मिलने के वज़े से परिशान है जादा जानकारी के लिए हमारे समवादाता पंकच कुछवा हमारे साथ जुड़ गए है पंकच, क्या कुछ जानकारी मिल रही है, तीन दिन का समय बीचुका है, बिजली गुल हो गई है, अधिकारी भी ध्यान नहीं दे रहे हैं क्या कुछ है पूरा मामला? कि वारे करती है अधियास बर में वहाँ वही भी लुटती है लेकि जिन डॉरा पिटती है और इनके हर दुख सुख में साथ रहने की वबाद काई लेकि एन करने के लिए लाले पड़े थी पुरी तरह से प्युजगार हो गए थी अपना काम दम चोड़कर पैजा लिकार कियो चल पड़े जैसे करकर किसी पेकार रहे थे प्रोना वारस की तब आहीं के ग्रमीन अंचर के लोग अभी पूस्पाए थी ये अब इस वरसाथ की सामय पर बिद्धी प्याहग के दौरा इन अधवासी लोगों के घरों लातने रहता है। यहां के लोग पास ही किना जिसे आयकुवा से लाका गंदा पानी पिते हैं जिसे इनके छोटे-छोटे बच्चों को भी भ्यानक दिवाय जैसे खत्रा बना रहता है। पंकज लगबग कितनी आबादी रहती है इस बस्ती में कुलान बस्ती जिसके हम बात कर रहे हैं। यहां लगबग एक हफ्टे से ज्यादा हो समय हो गए अभी आज भी बिद्द्धिवाब के दौरा इनकी बिद्द्धिस सप्लाई चालू ने की गई है। इस तमें इन दिनों एक हफ्टे से प्रसान करते ही नजराते रहते हैं। इस तमें इन दिनों एक हफ्टे से प्रसान करते हैं। उनके गाउं में पानी की भी तरही मची हुई है। वहां किसी के नमवाल चार्ज है न कहीं कुछ। पंगश फिर तो किसानी खेती करने में भी इनको परिश्वानी का सामना करना पड़ता होगा। जब पानी नहीं होगा तो फसलों को पानी कहां सुझाएगा। अब जंगल में रहने करते हैं वहां बिजू सप्लाज बंद हो गई तो वहां ना उनके पास पानी जा रहा है। ना चार्ज के लिए कोई साधा ना है जब बिजली नहीं रहेगी तो मोटर पंप कैसे चल पाएंगे। इसलिए उनके जीवन में पूरी तरह से लाले पड़े हुए हैं। ग्रामीर जोड़ चुके हैं रवी गुपता। रवी जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका MKN में क्या कुछ परिशानियां उठानी पड़ती हैं आपके ग्रामीर शेत्र में बताएं। मैं मैं मजगमा से बोल रहा था मजगमा ब्लॉग है और यह तरसील भी है यहां पर एक गाउं है प्रंपूरवा पुलान जहां पर आजवासी बस्ती है इन आजवासी बस्ती की संक्या लगबक 40 है। यह करीब 15 दिन पहले यहां के बिद्विवाग ने लाइ तो काटी थी और कारण यह था कि उन्होंने बिल नहीं जमा किया था तो ग्रमीरो का कहना यह था कि जो बिल है आप शह महीने बाद एक खट्ता दिये हो हमा दिवासी हैं हम कहां से बिल दे पाएंगे इसको लेटर अब थोड़ा थोड़ा करके लिए लोग बिजली कार्टी अब जब बिजली कार्टी तो वो अनहेरे में रहने को मजबूर है और बहुत बुदी तरह परसान है मैडम हो बिलकुल रवी यह बताए कि जुस तरीके से बिजली कार्टी गए पहले क्या देर साल का समय बीच च तो है वो उपलब्द करवाया जा रहा है यहां पर ग्रामिर शेत्र को जी बड़ब क्या है कि विजली का जो विल है इनको एक दम से इखट्टे तर इखट्टे मिल गए हैं यानि कि जो इनको पे कभी लाता था इनको 15 हो किसी को 2,000 किसी को 2,500 इस तरह करके बिल दे दिये जिसने ये आजिवासी भिल देने में अत्मर्थ हैं क्योंकि इनकी कमाई लगडी है ये लगडी बेंच गिस जी रवी बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी देने के लिए क्योंकि ग्रामिल परिशान तो है हमारे साथ विदिद विभाग के रवी मिश्र जुड़ गए है रवी जी बहुत बहुत स्वागत है आपका MKN में रवी जी क्या कुछ कहेंगे मामले में चुकि ग्रामिल बहुत परिशान है क्योंकि यहाँ पर पांच दिन का समय बीच चुका है बलकि और जादा ही हो चुका है ग्रामिलों का कहना है कि यहाँ पर बिजली की उपलब्दता ना होने के चलते काफी परिशानी हो रही है सर् रवी जी आप सुन पारें रवी जी रवी जी से हमारा संपर्क नहीं हो पारा है फिर से संपर्क करने की कोशिश करते हैं तो आपको पता दे कि मध्यप्रदेश के सतना जिले में कुलान बस्ती है जहां पर लोग काफी परिशान है सिर्फ इस वज़े से कि देवर साल बाद जब उनका बिजली कबिल आया तो इतना जादा आया कि वो उसकी भरपाई करने के लिए सक्षम नहीं है और लाजमी है कि आदिवासी बस्ती में रहने वाले तमाम ऐसे लोग ऐसे ग्रामिद लोग जिसे मूलभू सुविधाय नहीं मिलती है लेकिन बावजूद इसके यहां पर लोग परिशान नसर आ रहे हैं हमाई साथ विद्यूद विभाग के रवी मिश्चा जुड़का है रवी जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका एमकेन में जी रवी जी क्या कुछ कहेंगे लगातार यहां पर ग्रामिड परिशान है सर विद्यूद विभाग की एक लगातारी कारवाई करनी चाहिए कि लगातार जुस तरीके से लोग परिशान हो रहे हैं तो विद्यूद की उपलब्दता कराई जाए आखिर क्यों यहां पर लोग परिशान हो रहे हैं जिनके बीजिट है कि जिनके बेंट है जील में कुछ वे रूफ्रुट्त रहे हैं थील consistent लूफ्र BROWN सुमफ्रारा रहे हैं जिनके बुकाया है सर उनकी बात कर नुख रहा है दूट पर्मयणी लेकिन रवी जी देड़ साल बाद जब एकदम से यहाँ पर ग्रामी शेत्र के लोगों को बिल थमा दिया जाएगा पंद्रा सो हो गया या फिर एक हजार हो गया दो हजार हो गया कितना भी हो गया लेकिन सवाल यह उटता है कि आखिरकार आदिवासे शेत्र में रहने वाले लोग इतने पैसे लाएंगे कहां से क्योंकि एकदम से अगर किसी चीज की विवस्था करानी हो तो लाजमी है कि बिजली के उपलब्दता ना होने की चलते काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है हां पर पंदा सो रुपेगा है जी आज उनकी विवस्था है कि साफित पीन सो अजट्टे हो वह दस्ता भी दे रखी हमने समन्वाई की कमी कहां आ रही है रवी जी समन्वाई कमी है पहले है बिल तो इनको डिस्टिबूर कई साल नहीं हुए होंगे पहले जी बिल की पूर्ती ना होने के चल दो यहां पर तमाम जो ग्रामीड है वह यहां पर पर परिषानी उठा रहे हैं लेकिन सवाल यह उठता है क्या कर का कब तक यहां पर ग्रामीड परिशान नजर आएंगे हैः बहुत बहुत शुक्री आपका रभी जी हमाया साथ जोडने के लिए.